गुड मॉर्निंग क्लास सेवन के सभी स्टूडेंट। जैसा कि आज हम लोग पार्ट दूसरा वाला पढ़ चुके हैं, आज पार्ट तीसरा वाला पढ़ेंगे, जो कि दिया गया है एक ही उत्तर। तो इस कहानी को पढ़ेंगे। इस कहानी के लिए आप लोग किताब से मिलाते रहिए और ख़ुद अपने से एक बार पढ़िए, तभी आपको कहानी अच्छे से समझ में आएगी। यहाँ पे देखिए, <clears throat> जो कहानी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, इसका यहाँ कोने पे दिया गया है। तो इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पे बताया गया है कि प्रस्तुत पाठ का उद्देश्य मनुष्य जीवन में स्वास्थ्य बड़ा महत्व है तथा स्वस्थ शरीर का मानव जीवन पे कितना महत्व है, यही इस पाठ में बताया गया है। कहने का मतलब एक मनुष्य के जीवन में स्वास्थ्य का कितना बड़ा महत्व है, यही इस कहानी में बताया जाएगा। तो आप यहाँ से एक ही उत्तर, जो कि कहानी का नाम है एक ही उत्तर, तो आप यहाँ पे समझें। यहाँ पे दिया गया है कि हमारे देश में ईस्वी सन की प्रथम शताब्दी में चरक नाम की एक प्रसिद्ध आयुर्वैज्ञानिक हुए थे। कहने का मतलब देश में, अपने देश में प्रथम शताब्दी में बताया गया है कि एक चरक नाम के प्रसिद्ध आयुर्वैज्ञानिक हुए थे। वैज्ञानिक हुए, जैसे कि आप लोग साइंटिस्ट आज के ज़माने में बहुत हो गए थे, उस समय चरक नाम से जो है प्रसिद्ध थे वो। तो आयुर्वेद वैज्ञानिक हुए थे। तो उनकी पुस्तक का नाम है चरक संहिता, और उन्होंने एक पुस्तक की रचना किया था जिसका नाम बताया गया चरक संहिता। आज भी यह भारतीय चिकित्सा पद्धति का प्राचीनतम और श्रेष्ठ ग्रंथ माना जाता है। चरक अपने समय के सुयोग्य चिकित्सक माने जाते थे। मेधावी छात्र दूर दूर से उनके आश्रम में आते और उनसे आयुर्विज्ञान का ज्ञान प्राप्त करके सुयोग्य चिकित्सक बनकर लौटते। चरक का शिष्य होने के कारण समाज में उनको विशेष सम्मान प्राप्त होता था। कहने का मतलब उस ज़माने में क्या था कि चरक नाम से जो है वो एक विशेष प्रशिक्षण दिया करते थे और दूर दूर के लोग आते थे उनसे पढ़ने के लिए और आयुर्विज्ञान का जो है ज्ञान प्राप्त करते थे। और उनको एक चरक का जो शिष्य बन जाता था उनको जो है एक चरक समाज में उनको विशेष सम्मान प्राप्त होता था कि भैया चरक से जो है सीख कर आए हैं और उनसे ज्ञान प्राप्त करके आए हैं। उसके बाद फिर आगे बता रहे हैं कि एक बार की बात है, महर्षि चरक अपने आश्रम में विज्ञान विचार मग्न बैठे थे। एक बार की बात है कि वो जो है महर्षि जो थे चरक, वो अपने आश्रम में विचार में कोई विचार चिंता में बैठे थे, मग्न थे। तभी उनके चार शिष्यों ने आकर उनके शरण चरण छुए। तभी उनके चार शिष्य आ गए और उनके पैर छूने लग छुए। चरक ने उन्हें आशीर्वाद दिया और बैठने का संकेत किया। महर्षि की अनुमत आंखें ताड़ गई।
महर्षि की अनुभवी आँखें ताड़ गई कि वे कुछ पूछना चाहते हैं। ये चारों आश्रम के नए छात्र हैं, अतः यह पूछने में संकोच कर रहे हैं। यानी वो जो महर्षि थे, वो जान वो जान गए थे कि यह चार शिष्य मेरे किस लिए आए हैं। उनके आँखें तड़ गई, यानी उनको जानकारी उन्होंने उनको हो गई कि ये कुछ पूछने के लिए हम हमसे आए हैं और पूछने में संकोच कर रहे हैं। महर्षि ने बड़े महर्षि ने प्यार भरे स्वर में पूछा, क्या बात है, तुम लोग क्या पूछना चाहते हो? चारों शिष्य कुछ सकपकाए और एक दूसरे को पूछने का संकेत करने लगे। तो कहने का मतलब यह है कि चारों लोग आए तो जब उन्होंने पूछा कि महर्षि ने कहा कि भाई क्या बात है, किस लिए आए हैं आप लोग, तो चारों लोग सकपका गए कि अब पूछने में संकोच कर रहे हैं, तो कोई उसको संकेत कर रहा है तुम पूछो तुम पूछो, कोई उसको पूछ रहा है कि तुम पूछो, तो चारों लोग जो है पूछने का संकेत करने लगे। चरक ने फिर कहा, अध्यापक और चिकित्सक से कोई बात छिपाई नहीं जाती है। मैं तो तुम्हारा आचार्य भी हूँ और चिकित्सक भी हूँ, अतः निसंकोच कहो। फिर उन्होंने आश्वासन दिया कि अध्यापक से कोई बात छिपाई नहीं जाती है, अध्यापक और चिकित्सक यानी डॉक्टर से नहीं छिपाना चाहिए। यदि आपको ज्ञान में कोई कहीं कहीं कमी है तो आप तुरंत टीचर से अपने संपर्क करके पूछ लीजिए, वो जो है समस्या आपकी दूर हो जाएगी। यदि आपको बीमारी है तो उसको छुपाना नहीं चाहिए, वो डॉक्टर से सलाह लेकर के उसको तुरंत दवा की ज़रूरत होती है। तो दोनों भी बात सही है कि अध्यापक और चिकित्सक से कोई बात नहीं छिपानी चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि अतः आप लोग निसंकोच जो है हमसे कहो। फिर उसके बाद क्या हुआ कि गुरुदेव स्वस्थ व्यक्ति किसे कहेंगे? एक कोई शिष्य था, वो पूछ लिया कि हे गुरुदेव आप बताइए कि स्वस्थ व्यक्ति किसे कहेंगे? उत्साह में भरकर चारों एक साथ ही बोल पड़े। चारों व्यक्ति जो है एक साथ ही बोले कि हाँ गुरुदेव ये बताइए कि जो मनुष्य स्वस्थ है उसको किसको हम लोग स्वस्थ कहेंगे? आचार्य के मुख पर मुस्कान की हल्की सी रेखा उभरी। फिर गंभीर स्वर में उन्होंने कहा, इस प्रश्न का उत्तर पहले स्वयं ज्ञात करो और तुम चार तुम चारों चार दिशाओं में जाओ और लोगों से विचार विमर्श कर अपना अपना मत मुझे बताओ। दूसरे पेज पे है, आप लोग देख लीजिए। फिर उसके बाद क्या हुआ कि गुरुदेव के आदेश पर चारों शिष्य चल पड़े। एक पूर्व को एक पूर्व को गया तो दूसरा पश्चिम को गया, तीसरा उत्तर को गया तो चौथा दक्षिण को, यानी चारों शिष्य उनके जो है चारों दिशाओं में चल दिए। पहला शिष्य संध्या संध्या के समय एक गांव की चौपाल पर पहुंचा। जो पहला शिष्य था उनका, वो संध्या के समय, हाँ संध्या के समय एक गांव में जैसे चौपाल हुआ करता है तो वहाँ कुछ लोग इकट्ठे होते हैं, तो एक लोग बोला करते हैं और लोग बाकी सुना करते हैं। तो उसी चौपाल पे जब वो पहुंचा, चौपाल हो रही थी तो वहीं पहुंचा, चौपाल जमी थी, उसमें बालक, युवा, वृद्ध सभी उपस्थित थे।
उसने अपने परिचय मुखिया को दिया और लोगों से पूछा कि भाइयों, आपकी दृष्टि में स्वस्थ व्यक्ति कौन है? चौपाल के लोगों ने एक स्वर में कहा, स्वस्थ व्यक्ति वही है जो कठोर काम करके अपनी जीविका चलाता है। काम करने से भूख लगती है, गहरी नींद आती है, कोई बीमारी बीमार नहीं पड़ता है। तो वह जो शिष्य था उस चौपाल जहाँ हो रही थी वही चौपाल में गया और पूछने लगा कि भाई अच्छा आप लोग एक एक हमारे प्रश्न का उत्तर बता दीजिए कि इस दुनिया में स्वस्थ व्यक्ति कौन है। तो स्वस्थ व्यक्ति के लिए उन्होंने जो वहाँ के मुखिया थे, मुखिया ने कहा कि देखिए भाई, स्वस्थ व्यक्ति हमारे यहाँ का जो भी है वो एक मेहनती इंसान है जो कठोर काम करके अपनी जीविका को भी चलाता है और स्वस्थ भी रहता है और अपने पूरे परिवार को भी चलाता है। उससे क्या होता है, उसको भूख भी अधिक लगती है, उसको नींद भी अच्छी आती है और वह कभी बीमार नहीं पड़ता है। ये तो हो गई पहले शिष्य की बात। दूसरा शिष्य घूमता घामता एक नगर के चौक पर पहुँचा। चौक पर बड़ी भीड़ थी। भीड़ को संबोधित करते हुए उसने कहा, आपकी दृष्टि में स्वस्थ व्यक्ति कौन है? दूसरा शिष्य जो था वो है एक चौक पे पहुँचा, वहाँ पे बड़ी भीड़ थी, तो वहाँ भीड़ में खड़ा होकर के सबको संबोधित करने लगा, सबसे बोलने लगा, पूछने लगा, कहा कि आपकी दृष्टि में, आपकी नज़र में स्वस्थ व्यक्ति कौन है? हाँ, स्वस्थ व्यक्ति कौन है? तो प्रश्न सुनकर भीड़ में अनेक स्वर उभरे, जो नियमित रूप से च्यवनप्राश का सेवन करता है वही स्वस्थ है। तो किसी ने कहा जो अच्छे से च्यवनप्राश करता है वही स्वस्थ है। एक ने कहा, दूसरा बोला तो एक मकर ध्वज का सेवन करता है तो वही स्वस्थ है। नहीं नहीं, जो व्यक्ति नियमित रूप से द्राक्षासव का सेवन करता है वही स्वस्थ है। एक और आवाज़ आई, जितने मुँह उतनी बातें, सब सभी किसी न किसी गुणकारी औषधि का नाम ले रहे थे। एक यह भी कहते सुना गया कि जो व्यक्ति किसी प्रकार की औषधि नहीं लेता वही स्वस्थ है। कहने का मतलब उस भीड़ में जब पूछा गया तो उस भीड़ में उसको मिला कि भाई देखिए, जो औषधि लेता है, जो च्यवनप्राश लेता है, डाबर का लेता है, बाबा रामदेव लेता है, जो भी हो, हाँ, तो मतलब हर एक के मुख से अलग अलग आवाज़ें आ रही थी। तो कहा कि वही स्वस्थ होता है। अब तीसरा शिष्य जो था, हाँ, तीसरा शिष्य कहाँ गया? तीसरा शिष्य प्राप्त के समय, तीसरा शिष्य प्राप्त प्रातः के समय जलाशय के पास पहुँचा। वहाँ से बहुत से लोग स्नान कर रहे थे। जवान और किशोर तैर रहे थे तथा बालक वृद्ध पानी में घुसकर डुबकियाँ लगा रहे थे। उसने सभी स्नान स्नानार्थियों से का ध्यान आकर्षित करते हुए कहा कि आप लोग स्वस्थ व्यक्ति किसे मानते हैं? तो तीसरा व्यक्ति जो था वो कहाँ गया था? वहाँ एक जलाशय था जिसमें सब लोग जल स्नान कर रहे थे, सभी लोग डुबकियाँ लगा रहे थे। तो वहाँ पहुंचकर वह पूछा, पूछने लगा कि भाई आप लोग ये बता दीजिए कि इसमें से स्वस्थ में कौन व्यक्ति है, दुनिया में स्वस्थ व्यक्ति कौन है? हाँ, तो किसे मानते हैं? तो जो स्ना, स्नान करवा, स्नार्थियों ने कहा कि जो स्नान कर रहे थे व्यक्ति, उन लोगों ने कहा कि जो व्यक्ति प्रतिदिन स्नान करता है वही स्वस्थ है। तट पर व्यायाम कर रहे लोगों ने कहा कि नियमित व्यायाम व्यायाम करने वाला व्यक्ति स्वस्थ है। तभी तैरने वाले बोल पड़े, तैरना एक अच्छा व्यायाम है, हम लोग इसीलिए प्रतिदिन तैरते हैं और स्वस्थ रहते हैं। तो जलाशय में रहने वाले सभी व्यक्तियों ने कहा कि जो व्यक्ति स्नान करता है और डेली तैरने का काम करता है, उसमें व्यायाम भी हो जाता है, वो वही स्वस्थ। इसके आगे चौथा व्यक्ति कहाँ जाएगा, पूछेगा, क्या पूछेगा, नेक्स्ट डे पढ़ाएंगे। आज के लिए इतना ही वीडियो बस, ओके।